कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, मैं सुहानी सिंह, स्वागत है आपके Prime TV के सबसे खास प्रोग्राम नगर संग्राम में। जी हां, आप सभी जानते हैं कि नगर निकाय चुनाव शुरू होने वाला है और इस समय सभी प्रत्याशी अपने नगर निकाय चुनाव के लिए कमर कस के तैयारी कर रहे हैं और हर जगह उनकी तैयारी जोरों शोरों से दिख रही है। तो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है चिन्हट के प्रतिनिधि पार्षद अरुण राय जी। उनसे बात करते हैं कि वो अपनी चुनाव की किस तरह से तैयारी कर रहे हैं और क्या-क्या तैयारी किए हैं। नगर निकाय के लिए जो हम लोग प्रोग्राम बनाए हैं सर, नगर संग्राम, उसमें सर आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद।
तो सर आप ये नगर संग्राम जो नगर निकाय का जो चुनाव हो रहा है सर, उसमें आप किस तरह से तैयारी कर रहे हैं, अपना क्या-क्या तैयारी भी कर चुके हैं सर, उसके बारे में कुछ बताइए।
कि नगर निगम का चुनाव आ गया है, हम लोगों की तैयारी पूरी है। हम भारतीय जनता पार्टी के एक सिपाही के रूप में कार्य कर रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी की सरकार चल रही है, प्रचंड बहुमत में केंद्र में और प्रदेश में सरकार चल रही है। और मैंने अपने वार्डों में पाँच साल में बहुत से कार्य किए हैं, जिसकी वजह से हमारी तैयारी, हम लोग चूँकि बारहों महीना काम हम कार्यकर्ता के रूप में हम लोग करते रहते हैं, इसलिए हम लोगों की तैयारी हमेशा रेडी रहती है। कोई तरह की हम लोगों को नई तैयारी नहीं करनी है। चुनाव के लिए एकदम हम लोग तैयार हैं और भारतीय जनता पार्टी की चुनाव ही यहाँ पे पार्षद जीत करके फिर हम लोग आएंगे और भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पे झंडा लहराएगा।
तो सर कितने साल, मतलब सर कितनी बार आप न पार्षदी चुनाव लड़े हैं, कितनी बार सब जीत हासिल की है, आपकी पत्नी भी सर इस बार पार्षद, तो कितनी बार आप लोग चुनाव लड़े हैं, कितनी बार आप लोग को यहाँ पर सफलता मिली है, उसके बारे में सर बताइए।
देखिए, जब 89 में नगर निगम में हमारा वार्ड चिन्हट आया था, उसके बाद पहली बार ये सीट सामान्य सीट हुई है, जनरल सीट हुई है। और पहली बार में ही हमारी पत्नी स्नेहलता राय जी हैं, उनको भारतीय जनता पार्टी ने टिकट दिया है और यहाँ की जनता ने उनको जिताने का कार्य किया है। तो मेरा चुनाव पहली बार है, पहली बार में ही टिकट पार्टी द्वारा मिला है और पार्टी जनता द्वारा हम जीत हासिल किए हैं।
किस प्रकार से आप सहायता किए हैं अपनी जनता के लिए सर, उसके बारे में कुछ बताइए।
देखिए, जनता के लिए बहुत कुछ किया गया है इन पाँच सालों में। इस सरकार के पहले जो भी सरकारें रही हैं, हमारे वार्ड में कोई प्रकार का कोई काम नहीं हुआ था। तीस तीस साल, पच्चीस पच्चीस साल से यहाँ पे जो है ऐसी ऐसी सड़कें थीं जिस पे कोई कार्य नहीं किया गया था और बड़ी जर्जर हालत में थी, लोगों को बड़ी असुविधाएं होती थी। उन सड़कों को इंटरलॉकिंग टाइल्स से बनाने का कार्य किया है, नाली सड़क बनाया गया है। यहाँ पे चिन्हट में बहुत सारी अस्सी परसेंट रोडें लगभग बनवाई जा चुकी हैं और यहाँ पे कुछ ऐतिहासिक कार्य भी हमने किए हैं। यहाँ पे एक गांधी चबूतरा था जिसकी हालत बड़ी जर्जर स्थिति में थी, उसका सौंदर्यीकरण जो है हमने कराया है। यहाँ पे शमशान घाट पक्का तालाब था जिसकी हालत बहुत जर्जर थी और किसी ने उधर ध्यान नहीं दिया था। बहुत से यहाँ पे जो है सरकारें आई गई लेकिन किसी ने ध्यान नहीं दिया। उसको भी जो है शमशान घाट को भी सौंदर्यीकरण कराने का मैंने कार्य किया। चार पाँच साल से बन करके यहाँ पे एक राष्ट्रपिता महात्मा गांधी राजकीय बालिका इंटर कॉलेज के नाम से एक स्कूल बन करके तैयार था, उसको भी चालू कराने का किसी ने कार्य नहीं किया था। उसको पत्र लिख करके अपनी सरकार से हमने उसकी मांग की थी और भारतीय जनता पार्टी की हमारी सरकार ने उसको चालू कराया। वहाँ पे टीचरों की यहाँ नियुक्ति हो गई, इस बार कॉलेज चालू हो गया और करीब डेढ़ सौ बच्चों का एडमिशन भी उसमें हो गया। इस क्षेत्र में लड़कियों का कोई स्कूल नहीं था। ये मैंने एक बड़ा कार्य किए हैं। दो तीन ये ऐतिहासिक कार्य हैं, बाकी सड़क, नाली, मार्ग, प्रकाश व्यवस्था ये हमारे वार्ड में खूब काम हुए हैं और जिससे जनता हमारी संतुष्ट है। जनता के बीच में हम बराबर साइकिल लेकर के, मोटरसाइकिल लेकर के हर गलियों का हम दौरा करते हैं, स्वयं सफाई व्यवस्था का निरीक्षण करते हैं, जो भी काम चल रहा है उसका निरीक्षण करते हैं कि गुणवत्ता के द्वारा काम किया जाए। हर काम हमारे यहाँ अच्छा हुआ है और जनता संतुष्ट है, इसलिए हमको कोई प्रकार की दिक्कत नहीं है।
तो सर जो आपके विपक्ष हैं उनका भी यही वो भी अपने तैयारी सर जोरों शोर से कर रहे हैं, आप भी कर रहे हैं सर, कह रहे हैं आप मेरी जनता जो संतुष्ट है, तो सर ऐसा क्या अंतर है आप उनके में कि आपको लग रहा है कि इस बार हम चुनाव जीतेंगे तो सर करेंगे तो जीत जाएंगे, कुछ उसके बारे में कुछ बताइए सर।
देखिए, चुनाव है, चुनाव में पक्ष विपक्ष दोनों होता है और चुन हर आदमी चुनाव जीतने के लिए लड़ता है, लेकिन सच्चाई ये है कि हम लोग लड़ते हैं, जनता जनार्दन है, जनता का ही जो आदेश होगा वही आदेश मान्य होगा। जनता जिसके पक्ष में वोटिंग करेगी। आज आप देख रही हैं भारतीय जनता पार्टी की जब से सरकार बनी है तब से उत्तर प्रदेश में हमारे यशस्वी मुख्यमंत्री माननीय योगी आदित्यनाथ जी और केंद्र में हमारे माननीय नरेंद्र मोदी जी के कार्यकाल में इतनी योजनाएं चली चलाई गई हैं। उन जिन योजनाओं को हमने, चाहे उज्ज्वला योजना हो, जनधन योजना हो, किसान सम्मान निधि हो, ऐसी सारी योजनाएं, बहुत सी योजनाएं हैं जिसका सीधा लाभ जनता तक हम लोगों ने पहुंचाने का कार्य किया है। हमारी सरकार द्वारा ही मुफ्त राशन भी वितरण किया जा रहा है। ऐसी सुविधाएं कभी जनता को नहीं मिली हैं। उन सड़कों को जिसको मैंने बनाने का कार्य किया है, जो सड़कें पैंतीस साल से नहीं बनाई गई थी, तीस साल से नहीं बनाई गई थी, लोग पैदल चलने के लिए तरस रहे थे।
रोडों पे अंधेरा छाया हुआ था, वहाँ पे रोशनी फैलाने का कार्य जो हमारी सरकार के द्वारा, हम लोगों के द्वारा, हमारे माननीय विधायक सांसद जी के द्वारा किया गया। आज लखनऊ को ही आप ले लीजिए, लखनऊ में कि हमारे सांसद माननीय राजनाथ सिंह जी जो हमारे भारत के रक्षा मंत्री आज हैं, उनके द्वारा इस लखनऊ में इतने कार्य की कराए गए, इतना बड़ा प्रोजेक्ट किसान पथ का लाया गया, तरह कितने ब्रिजों का जो है जाल उन्होंने बनाने का कार्य किया। हम ये कह सकते हैं कि हमारे परम श्रद्धेय अटल बिहारी वाजपेयी जी के सारे सपनों को पूरा करने का कार्य अगर किसी ने किया तो माननीय राजनाथ सिंह जी ने किया है। ऐसे लखनऊ के हम लोग कार्यकर्ता हैं, यहाँ से हम पार्षद हैं और हमने काम किया है, हमारे नेत हमारे शीर्ष नेतृत्व ने काम किया है, हमारी सरकार ने काम किया है, जिसके बल पे मैं बोल रहा हूँ कि मैं यहाँ पे भारतीय जनता पार्टी का ही झंडा लहराने वाला है। और विपक्ष तो कहेगा ही, हर आदमी लड़ने के लिए आया है, एक आदमी तो तो विपक्ष का भी काम है, वो भी अपने कामों को जो उनकी सरकारों ने किया हो उसको लेकर के आए जनता के बीच में, जनता को बताएँ कि उन्होंने क्या काम किया था। मैं अपना काम सब गिनवाने के लिए तैयार हूँ। हमारी सरकार ने काम किया है, जनता जिससे संतुष्ट है, मुफ्त राशन से जनता संतुष्ट है, राशन जनता खा नहीं पा रही है, उसको बेचना पड़ रहा है, इतनी राशन सरकार दे रही है। तो ऐसे में हम यही कहेंगे कि फिर से भारतीय जनता पार्टी का यहाँ पार्षद बनने जा रहा है।
सर, विपक्ष का कहना है कि हमारे यहाँ सर बेरोजगारी और भुखमरी सर ये बहुत बढ़ता रहता है और यहाँ तक कि जो सरकार आई है सर, बीजेपी की जो सरकार आई है वो जातिवाद पे सर चल रही है, इस पर क्या कहना चाह रहे हैं सर? जातिवाद चल, सरकार चल रही है कि इस पर आपको क्या सर कहना है?
देखिए, जातिवाद की सरकारें अब नहीं चल रही हैं, ये चला करती थी पहले, चाहे समाजवादी पार्टी हो चाहे बसपा पार्टी हो, ये सब जात पात की राजनीति ये लोग किया करते थे। भारतीय जनता पार्टी का नारा है सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास। भारतीय जनता पार्टी इस मुहिम पे काम कर रही है। भारतीय जनता पार्टी में चाहे जिस योजना को उठा लीजिए, हर वर्ग को लाभ मिला है, चाहे वो प्रधानमंत्री आवास योजना हो, चाहे उज्ज्वला योजना हो, चाहे जनधन योजना हो। और कोरोना के पीरियड में, कोरोना के पीरियड में जब सारी पार्टियाँ जो है मैदान छोड़ करके भाग गई, भारतीय जनता पार्टी की सरकार थी जिसके वजह से हमारा चाहे उत्तर प्रदेश हो चाहे पूरा भारत देश हो, हमारे योगी मोदी जी के द्वारा ही बचाया जा सका। इतनी बड़ी बला को टालने का कार्य इन लोगों ने किया है, जिस पे पूरे विश्व की निगाहें टिकी हुई थी कि भारत तो इसमें बर्बाद हो जाएगा, लेकिन वो कोरोना के पीरियड में भी हमारे देश पे कोई प्रकार का हानि नहीं हुई और देश हमारा सुरक्षित है। ऐसी सरकार चल रही है। हमारे पार्टी में कि सबको राशन दिया गया, किसी का जात पात देख करके राशन नहीं दिया गया, किसी का जात पात धर्म देख करके उज्ज्वला गैस योजना नहीं दी गई, किसी का जात पात भेदभाव देख करके मकान नहीं दिया गया। सारी योजनाएँ सबके लिए खुली हैं और सबको दिया गया है। तो इसलिए हमारी पार्टी में जात पात का कहीं कोई जगह नहीं है।
पहले की राजनीतिक में सर और अभी के जो राजनीति सर क्या अंतर हुआ है अभी तक आप सर खुद समझ सकते हैं, तो उसके बारे में कुछ बताइए सर।
देखिए, हम 89 से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता के रूप में कार्य करना शुरू किए थे।
जी।
पहले मैंने झंडा बांधने से काम शुरू किया था और उसके बाद पार्टी ने हमारे ऊपर दायित्व दिया, पार्टी ने हमारे ऊपर भरोसा किया, पार्टी ने मुझे आगे बढ़ाने का कार्य किया।
जी जी जी।
मैं मंडल अध्यक्ष के रूप में यहाँ पे कई बार मंडल अध्यक्ष के रूप में काम किया हूँ।
जी।
पार्टी, भारतीय जनता पार्टी में पूरा मुझे सम्मान मिला है। भारतीय जनता पार्टी ही एक ऐसी पार्टी है जिससे मैं, मुझे इतनी प्रेरणा मिली कि भारतीय जनता पार्टी से अच्छी कोई पार्टी मुझे दिखी ही नहीं।
जी।
तो इसमें मैं कार्य करता चला रहा हूँ। भारतीय जनता पार्टी की पहले जात पात पे राजनीति जो अन्य पार्टियों ने बांटने का कार्य किया था, जात पात की राजनीति में कहीं न कहीं हमारी भारतीय जनता पार्टी पीछे हो जाती थी, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के हम जैसे लोग कार्यकर्ता और अन्य सारे हमारे देवता तुल्य कार्यकर्ताओं ने जो मेहनत की और पार्टी की जो नीतियाँ रहीं, उन नीतियों को देखते हुए पहले में आज में इतना अंतर है कि अब जनता समझ चुकी है कि अब जात पात से बंटने का कार्य नहीं करना है। जनता स्वयं जागरूक हो गई है, जात पात नहीं देख रही है। जनता ये देख रही है कि किसमें देश का विकास है और किसमें जो है किस पार्टी से हमारे प्रदेश का विकास है। जनता अपने विकास को, अपने देश को देख करके कारण, हम अपने राष्ट्रवाद को देख करके कार्य करने का कार्य कर रही है। और जनता ने मान लिया है कि एक भारतीय ही जनता पार्टी ऐसी पार्टी है जिसमें किसी प्रकार का कोई भेदभाव नहीं है। यहाँ पे सब सुरक्षित हैं, यहाँ पे सबका विकास होना है, सबकी बात सुनी जाती है। ऐसी पार्टी को जनता खुद बनाने का तो पहले में अब में यही अंतर है कि अब जात पात पहले था, अब जात पात खत्म हो चुका है। अब जनता एकदम एकजुट होकर के हर वर्ग हर धर्म के लोग भारतीय जनता पार्टी को पसंद करने लगे हैं।
सर अगर इस बार जनता आपको लेके आ रही है सर पार्षद चुनाव, तो सर आप जनता के लिए क्या अलग करना चाहेंगे, क्या सोच रखे हैं कि आप इस बार अपने वार्ड के लिए कुछ नया करने के लिए कुछ सोचे हैं सर, कुछ प्लान बनाए होंगे कि इस बार कुछ अपने वार्ड को अलग ही रूप देंगे, कुछ बताइए सर उसके बारे में।
देखिए, जनता का आशीर्वाद मुझे फिर मिलेगा, मैं यहाँ का पार्षद बनूँगा। जो भी कार्य हमारे शेष बचे हैं उन कार्यों को मैं पूरा कराने का कार्य करूँगा। हमारे वार्ड में कोई ऐसी गली मोहल्ले में कोई ऐसी रोड नहीं बचनी है, बचेगी जिस पे इंटरलॉकिंग टाइल्स न लग जाए। ऐसा कोई पोल नहीं बचेगा जिसके ऊपर प्रकाश व्यवस्था न, एलईडी लाइट न लग जाए। इन सब चीज़ों को काम करने का कार्य करेंगे। इसके साथ ही कुछ हमारे यहाँ तालाब पोखरे हैं जिन पे भी हमारा है कि तालाब पोखरों पे भी काम करने का जो है कार्य किया जाएगा। तालाबों का सौंदर्यीकरण कराया जाएगा। अपने जो भी शमशान घाट हैं या जो भी कब्रिस्तान हैं, जहाँ भी जैसा भी है, हर जगह पे काम करके हर चीज़ को सुंदर बना करके अपने वार्ड को एक आदर्श वार्ड बनाने का मेरा प्रयास है। ये मेरी मंशा है, इसको मैं पूरा करने का प्रयास करूँगा।
तो आपने देखा हमारे साथ मौजूद है अरुण राय जी। उनका कहना है कि इस बार भी हमारी ही सरकार आएगी और हमेशा से उनको अपनी जनता के लिए सक्रिय रहना, जो भी उनको सहायता चाहिए वो हमेशा तत्पर रहते हैं और इस बार भी उन्हीं की सरकार आएगी, उनका ये मानना है और जनता उनसे खुश भी है। तो फिलहाल इतना ही इस कार्यक्रम में। आगे फिर हम आपको एक नए पार्षद से बात करवाएंगे कि उनके वार्ड में किस तरह से तैयारी हो रही है, क्या उनकी जनता की राय है।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।